Welcome to iqplusacademy। इस वीडियो में हम लोग PRATIYOGITA DARPAN के दिसंबर 2022 का जो संस्करण है उसके अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम को डिस्कस करेंगे। इसके पिछले वीडियोस में हम लोग ने राष्ट्रीय घटनाक्रम को देखा था, तो अगर आपने इस इन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके आप एक बार देख लेंगे। चलिए हम देखते हैं अपने पहले टॉपिक को, अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम से जुड़े हुए जो है। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। अच्छा, अगर आपको आ, कोई इसमें सुधार चाहिए वीडियोस में तो आप प्लीज़ करके हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे, हम उसमें सुधार करने की ज़रूर कोशिश करेंगे। तो चलिए देखते हैं आज का पहला टॉपिक। पहला टॉपिक है भारतीय मूल के ऋषि सुनक ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं, तो उनके बारे में यहाँ पे बताया गया है। लिज ट्रस जो जिन्होंने 6 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री के पद पे शपथ लिया, तो लगभग 45 दिन तक प्रधानमंत्री बने रहने के बाद इन्होंने कुछ विफलताओं के कारण इस्तीफ़ा दे दिया। अब इसके बाद जो प्रधानमंत्री का पद था उसके लिए रेस में दो लोग शामिल थे। दो लोगों में बोरिस जॉनसन थे और एक पेनी मार्डाउंट थी। तो बोरिस जॉनसन ने तो अपना नाम वापस ले लिया, लेकिन जो पेनी मार्डाउंट थी वो अपना समर्थन नहीं जुटा पाई, जिसके बाद से ऋषि सुनक निर्विरोधी रूप से प्रधानमंत्री बने और जो भी इनके पार्टी के समर्थक थे इन्होंने इन, इनको समर्थन दिया, जिसके जिसके बाद 25 अक्टूबर को बकिंघम पैलेस में महाराज चार्ल्स तृतीय ने उन्हें प्रधानमंत्री नियुक्त किया। चलिए अगर अब हम इसमें और कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट देखें तो दोस्तों यहाँ पे देख लेते हैं कि डिप्टी प्रधानमंत्री या डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ब्रिटेन के कौन हैं। तो अभी वहाँ के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं डोमिनिक रॉ। ये जब बोरिस जॉनसन का सरकार चल रहा था उस टाइम में इनको डिप्टी प्रधानमंत्री बनाया गया था, लेकिन जब उनका सरकार हट गया था तो इन्हें भी हटा दिया गया था। लेकिन फिर जब ऋषि सुनक आए तो उन्होंने पुनः इनको नियुक्त किया इस पद पे। अगर अब हम आगे देखें तो दोस्तों इनका मेन एजेंडा क्या रहा था, इन्होंने मेन जो इनका एजेंडा है ना, स्थिरता और एकता पे आधारित है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्थिरता और एकता को ये प्राथमिकता देंगे। इन्होंने जो अपना भाषण दिया उसमें कहा कि इनका देश यानी ब्रिटेन अभी आर्थिक चुनौतियों से जूझ रहा है, तो देश में अगर एकता रहेगी तो ये लोग आगे अपने देश को बढ़ावा दे सकते हैं, मतलब जो भी चुनौतियां हैं उससे ये निपट सकते हैं।
अगर हम इनके बारे में बात करें तो कि ये इंडिया से मतलब कहाँ से कोरिलेट करते हैं, तो दोस्तों इन्फोसिस के जो को फाउंडर यानी सह संस्थापक नारायण मूर्ति हैं, उन्हीं के दामाद हैं ये। ऋषि सुनक के जो दादा दादी थे वो इंडियन थे, लेकिन फिर वो कीनिया में जा बसे और यहाँ पे ही उनके पिता का जन्म हुआ। फिर उसके बाद वे जो उनके पिता हैं वे ब्रिटेन में आ गए और फिर वहाँ पे ऋषि सुनक का जन्म हुआ 1980 में। चलिए, इन्होंने राजनीति में कब से प्रवेश किया? 2015 से इन्होंने राजनीति में प्रवेश किया और कंजर्वेटिव पार्टी के सांसद के रूप में ये चुने गए थे। तो ये चीज़ें आप याद रखेंगे। साथ ही दोस्तों इनको 2020 में जब बोरिस जॉनसन यहाँ के प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने इन्हें वित्त मंत्री के रूप में पद दिया था। चलिए अब हम अगर नेक्स्ट पॉइंट देखें तो नेक्स्ट है स्वीडन में नई दक्षिणपंथी सरकार में उल्फ क्रिस्टरसन प्रधानमंत्री। तो यहाँ के जो दक्षिणपंथी सरकार है उसमें नए प्रधानमंत्री बने हैं जिनका नाम है उल्फ क्रिस्टरसन। तो चलिए देखते हैं कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। यहाँ पे ये चीज़ एक बार bpsc में भी पूछा गया था कि मतलब किस पार्टी से रिलेटेड है, किसी देश के नेता आ, मतलब प्रधानमंत्री ही चुने गए थे, मैं जी रिकॉल नहीं कर पा रही हूँ अच्छे से अभी। तो इसलिए ना इम्पोर्टेंट हो जाता है कि पार्टी का भी नाम हम लोग एक बार याद रखेंगे कि वो किस पार्टी से थे या फिर उनके विरोधी कौन थे इसमें। तो हम ये सारी चीज़ें अगर कोई प्रधानमंत्री चुना जाता है या राष्ट्रपति किसी देश के तो दो तीन पॉइंट उसमें देखना ज़रूरी रहता है कि सबसे ज़रूरी तो कौन प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति बने हैं, फिर दूसरे वो किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, तीसरा कि किस आ, उनके विरोधी कौन थे और फिर ए, वो किस पार्टी से बिलोंग करते थे जो उनके विरोधी थे। तो ये तीन चार चीज़ें जो होती है ना वो याद रखना बहुत ज़रूरी होता है। साथ ही ये भी ज़रूरी होता है कि वो मतलब कि कौन से क्रम के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति हैं, क्योंकि आपने देखा होगा जो सिक्सटी सेवेंथ प्रीलिम्स हुआ था bpsc का जो कैंसिल हो गया, उसमें जो बाइडन के बारे में पूछा गया था कि वो कौन से क्रम के हैं। तो इसलिए ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। हम current affairs को इसी तरह से एनालाइज कर पाते हैं कि क्या पूछा जा सकता है। तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पे। अगर हम देखें कि स्वीडन में दक्षिणपंथी सरकार में उल्फ क्रिस्टरसन प्रधानमंत्री बने हैं तो इनका पार्टी क्या था? ये मॉडरेट पार्टी के नेता रहे थे। चलिए यहाँ से ये क्लियर हो गया है दोस्तों। बाकी तो इसमें कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, हम इन दो चीज़ों को याद रखेंगे। चलिए अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़ आप याद रखेंगे कि जो इसके जो इनसे पहले जो प्रधानमंत्री यहाँ पे प्रधानमंत्री थे वे मगदलेना एंडरसन थी, जो कि स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री थी। चलिए ये चीज़ आप याद रखिएगा कि स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी। नेक्स्ट है जॉर्जिया मेलोनी, इटली की नई प्रधानमंत्री बनी है। इनके बारे में देख लेंगे हम लोग। यह किस पार्टी से जुड़ी थी? ब्रदर्स ऑफ इटली की नेता जॉर्जिया मेलोनी है। इन्होंने प्रधानमंत्री के पद पे शपथ लिया 22 अक्टूबर 2022 को। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा, गठबंधन की इनकी सरकार है। और इस तरह से जॉर्जिया जो इटली है वहाँ की पहली प्रधानमंत्री, मतलब पहली महिला प्रधानमंत्री बन गई हैं। इनसे पहले कौन था वहाँ पे प्रधानमंत्री? दोस्तों यहाँ इन, इनसे पहले मारियो दाद्री वहाँ के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। नेक्स्ट है हमारा चीनी राष्ट्रपति जिनपिंग चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव पुनर्निर्वाचित हुए हैं, तो इनके बारे में यहाँ पे बताया गया है। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने 2022 में उस वक्त इतिहास रच दिया जब पाँचवें वर्ष लगातार तीसरे कार्यकाल के लिए उन्हें कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का महासचिव चुना गया है। चलिए अब यहाँ पे भी कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, बस ये देख आप ध्यान में रख सकते हैं कि जो इनका चुनाव हुआ है, चुनाव पार्टी का जो सदस्य केंद्रीय समिति है वो 203 का सदस्य केंद्रीय समिति है। चलिए किस पार्टी से ये बिलोंग करते हैं? Communist party of China. Communist party of China की स्थापना किसने की थी दोस्तों? माओ करके आप नाम याद रख सकते हैं। यहाँ पे माओ ने इसकी स्थापना की थी, यहाँ पे दिया भी होगा। हम्म, देखिए पार्टी संस्थापक माओ त्से तुंग इनका पूरा नाम है, पर आप शॉर्ट में याद रख सकते हैं माओ। चलिए अब ये राष्ट्रपति तो यहाँ के बनेंगे ही, साथ ही इनको और भी कुछ एक्स्ट्रा पद मिले हैं, तो कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव और साथ में देश के सर्वोच्च नेता तो बन ही जाएंगे। इसके अलावा सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के प्रमुख भी ये होंगे। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं आप, सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के अध्यक्ष होंगे ये। चलिए अब आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखते हैं। पूर्व वर्षों में दो बार राष्ट्रपति रहे Luiz Inacio Lula da Silva Brazil के नए राष्ट्रपति बने हैं। इनके बारे में देख लेंगे हम लोग। ब्राज़ील के इनसे पहले राष्ट्रपति थे जायर बोल्सोनारो, जो कि पराजित हुए, और इसके बाद Luiz Inacio Lula da Silva Brazil के नए राष्ट्रपति बने हैं।
इनको फिफ्टी पॉइंट नाइन परसेंट तक वोट्स मिले थे और जो जैर बोल्सोनारो हैं शायद उनको फोर्टी नाइन परसेंट वोट मिले थे, जिसके बाद से वो हार गए हैं और ये जीते हैं। तो दोस्तों जो 2003 से 2010 का टाइमिंग था ना, उस टाइम में ये दो बार यहाँ के प्रधानमंत्री रह चुके थे, लेकिन फिर इन पे भ्रष्टाचार का आरोप लगा, ये जेल भी गए। फिर अभी अभी सुप्रीम कोर्ट ने इन पे जो भी आरोप लगे हैं उनको खारिज कर दिया है, जिसके बाद से यह फिर से यहाँ के प्रधानमंत्री बन रहे हैं, सॉरी राष्ट्रपति बन रहे हैं। चलिए अब यहाँ पे और अगर हम एक्स्ट्रा पॉइंट्स को देखें, यहाँ पे और कुछ तो इम्पोर्टेंट नहीं है। अब हम देखेंगे अपने अगले टॉपिक को। नेक्स्ट है बुर्किना फासो में नौ माह की दूसरी बार सैन्य तख्ता पलट। अच्छा, आप लोग मैप में देखेंगे कि बुर्किना फासो कहाँ पे स्थित है ये देश, और हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि यह कहाँ पे स्थित है। चलिए देखते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि नौ महीने पूर्व यानी जनवरी 2022 में सैन्य तख्ता पलट हुआ था यहाँ पे, लेकिन फिर से बुर्किना फासो में एक बार और सैन्य अधिकारियों ने जुंटा के नेता राष्ट्रपति बने lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba की सरकार का तख्ता पलट कर दिया है और अपने नियंत्रण में ले लिया है। तो आप ये नाम बस याद रखेंगे, कुछ ज़्यादा यहाँ पे नहीं इम्पोर्टेंट है। बाकी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि बुर्किना फासो कहाँ पे स्थित है। नेक्स्ट है हमारा, तो दोस्तों यहाँ से कुछ जो भी राष्ट्रपति वाला सीरीज़ था ना वो ख़त्म होता है, तो यहाँ पे आगे जो भी पॉइंट्स हैं हम उसको अगले वीडियोस में देखेंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।